हेलो एवरिवन कैसे आप सभी आशा करती हूं आप सभी अच्छे हूंगे वैलकम बैक टू माइन यू व्लॉग तो आज है संडे और संडे होता है सबका बिजी डे इसलिए मेरा भी आज सुबह से बिजी डे चल रहा था इसलिए आज मैं सुबह से व्लॉग भी स्टार्ट न निकले थे एक्शली सोसाइटी के पास में एक एक एक्जिबीशन लगी हुई थी काफी अच्छी थी तो हमने सोचा कि वहां पर जाकर देखा जाए और आप सभी के साथ भी शेर किया जाए एक्जिबीशन का पूरा टोर तो चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए व्लॉक को कंटिन्यू करते हैं और दिखाते हैं आप सभी को भी कि यहां पर एक इस ट्राइब की एक्जिबीशन लगी है तो अभी हम पहुच गे हैं एक्जिबीशन में और यह काफी बड़ा ग्राउंड था जहां पर यह एक्जिबीशन लगी हुई थी और पारकिंग भ यहां पर अलग अलग सिटी से अलग अलग स्टेट से लोग आये हुए थे एक्जिबीशन लगाने के लिए तो काफी सुंदर और काफी बड़ी एरिया में यह एक्जिबीशन लगी हुई थी और यहां का मैनेजमेंट भी बहुत अच्छा था शॉप्स भी ज़्यादा तो हमें जाते ही फर्स्ट में यह बैंगल की शॉप्स मिली और यहां के जो बैंगल थे ना वो इतने प्यारे प्यारे दिख रहे थे जैसा कि आप देखे सकते हैं इनका डिजाइन इनकी चमक इतनी ज़्यादा अच्छी थी ना और हमने उनसे पूछा भी कि टाइम के जालते हो तो बिल्कुल भी इसकी शाइन नहीं जाएगी फिर हमें आपे एक दो पैंगल पसंद भी आ गए थे तो हमने फिर वो पर्चिस कर लिए और यहां पे बहुत सुंदर सुंदर से मंगल सूत्र भी थे लॉंग वाले तो वो भी अच्छे लग रहे थे पर वो तो मै नहीं बात बोल रहे थे कि ना तो इसका नग गिरेगा और नहीं इसकी शाइन जाएगी अज आगे फिरा इसके बाद अभी हम आ गए हैं गाउन के स्टॉल पे तो यहां पे बहुत सुंदर सुंदर से कॉटन के गाउन और दिजाइन काफी अच्छा था विमका प्यॉर कॉटन के ही कान ते इसके बाद नेक्स टॉल था यह जूतियों का तो यहां पे भी बहुत प्यारी प्यारी सी बहुत सुंदर सी जूतियां थी जो कि आप सूट साड़ी लहंगे किसी के सांद भी वेर कर सकते हो इसके बाद जो शॉप थी वो थी यहरिंग्स की और यहां पे प्यॉर सिल्वर के यहरिंग्स थे और इनके डिजाइन भी बहुत सुंदर थे अलग लग पैटन की यहरिंग्स थे और छोटे से बड़े तक हर टाइप के साइज थे यहां पे और यहां पे मुझे एक यहरिंग्स बहुत सादा पसंद आया तो वो मैंने पर्चिस कर लिया था तो इस तरह से यहां पे हर चीज एविलेबल थी यहां पे लेडीज के सूट जैंस के शर्ट्स और यह डेकॉरेशन का समान कुशन कवर कर्टेन बेड शीट्स बहुत सारी चीज़े थी यहां पे क्लच लहंगे ब्लाउस सारी बहुत सारी चीज़े यहां पे एक साथ एक ही जगह में एविलेबल थी तो बहुत सुंदर सुंदर समान आया था यहां पे मुझे तो परस्नली बहुत जादा अच्छा लगा यही ड्राइफूट्स कुछ-कुछ ड्राइफूट्स तो यहां पर हमाचल और फॉरंड कंट्री से भी आया हुआ था और ड्राइफूट अच्छे यहां पर हमने टेस्ट करके देखा और कुछ-कुछ चीजे तो हमने यहां से पच्छिस भी की जैसे पाम्किन सीट्स ब्लू बैरी चैरी तो यह चीज़े हमने यह से पच्छिस गी और जि यहां पर आके हमें अच्छा लगा और सारा समान अच्छी प्राइज में था इसलिए हम वो चीज़ें ले भी पाए यहां प्राइज में था इसलिए भी प्राइज में था इसलिए भी पाए यहां प्राइज में था इसलिए भी पाए यहां प्राइज में था इसलिए भी पाए यहां पितनी है यहां वाए यहां वाए इसके बाद मुझे यहां आके जो सबसे ज्यादा अच्छी शॉप लगी वो थी ये वाली यहां पर वुड़न का ही समान रखा हुआ था किचिन से लेके होम डेकर तक का सारा समान यहां पर अवेलेबल था तो किचिन की छोटी से छोटी चीज़ें सारी वुड़न की ही बनी होई थी सोफे, साइड टेबल, टाइनिंग टेबल, बहुत सारी छोटी छोटी सी बड़ी बड़ी सी सारी चीज़ें यहां पर थी वुडन के मेकप बॉक्स, वुडन के बैंगल बॉक्स, येरिंग बॉक्स और छोटी-छोटी सी चीज़ें स्टोर करने के लिए छोटे-छोटे से लेके बड़े-बड़े तक के सारे बॉक्स यहाँ पे थे वुडन के और यही सारी चीज़े देखके ना मन कर रहा था कि सब कुछ एक एक ले ने पर यह तो पॉसिबल नहीं है कि हम सारी चीज़े एक साथ ले सके डेकोरेशन के लिए बहुत सारे आइटम यहाँ पे थे इंडोर प्लांट, आउट्डोर प्लांट सब का स्टैंड यहाँ पे था बहुत सारा बहुत सुन्दर सुन्दर से चीज़े यहाँ पे थी इतने सारे एंटिक पीस यहाँ पे थे ना कि मैं एकस्प्लेइन ही नहीं कर पाऊंगी तो कैसी लगी आप सभी को यह एक्जिबिशन कॉमेंट में जरूर बताईएगा और अगर आप इंडोर से हैं तो प्लीज यहाँ जरूर विजिट कीजेगा बहुत अच्छी एक्जिबिशन है यह मुझे तो परिसनली बहुत जादा पसंद आई एक्जिबिशन आप सभी को भी यह पसंद आई होगी चलिए अब इस व्लोग को मैं यहीं पेंट करती हूँ अगर व्लोग पसंद आया है तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजेगा चैनल में नए है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मिलती हूँ कर एक और ने इंट्रेस्टिंग से व्लोग के साथ तब तकी लिए बाई बाई टेक केर और थैंक्स पर वाचिंग